Warm welcome to my channel. Well दोस्तों, आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं एफएल इंडिया लिमिटेड के बारे में। सो, दोस्तों, कुछ समय से ये स्टॉक जो है आपने अगर देखा होगा तो इसने काफ़ी ज़्यादा करेक्शन लिया है। अगर मैं आपको लॉन्ग टर्म चार्ट दिखाऊं तो ये अपने ऑलमोस्ट हाई 6200-300 के लेवल से करेक्शन होता हुआ अभी ऑलमोस्ट 4000 के भाव पे आ गया है। तो यहाँ पे एक पैनिक वाला माहौल बना हुआ है क्योंकि लॉकडाउन के समय से लेके अभी तक में अगर आप देखो तो इसने इन्वेस्टर्स का पैसा डबल करके दिया दिया है। If you look into the chart, it was trading somewhere around 1900 1700 rupees last year. एक साल के अंदर में it has actually gone to a high of 6000 rupees. तो बहुत ही मैसिव, बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न बना के दिया है। लेकिन यहाँ पे एक पैनिक वाला सिचुएशन है जिसके पीछे कुछ रीजंस है जिसके चलते यहाँ पे करेक्शंस देखने को मिल रहा है। लेकिन आज हम वीडियो में क्लियरली बात करेंगे प्योर टेक्निकल चार्ट्स के बेसिस पे कि यहाँ पे हो क्या रहा है। सो दोस्तों, हमेशा से हर एक वीडियो में मैं INTRINSIC VALUE पे वीडियो बनाता हूँ एंड INTRINSIC VALUE जब भी मैं डिस्कस करता हूँ मैं आपको बताता हूँ कि कोई भी स्टॉक में अगर आपको कैलकुलेशन करना है तो आपको ये सबसे पहले जानना है कि स्टॉक का जो FAIR VALUE है या फिर उसका जो ट्रेडिंग प्राइस है वो क्या होना चाहिए, ताकि आप डिसाइड करो कि ये सही समय है इन्वेस्ट करने के लिए या नहीं। सबसे पहले अगर दोस्तों मैं आपको INTRINSIC VALUE दिखाऊं तो एफएल का मैंने कैलकुलेट किया है INTRINSIC VALUE। अगर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो तो जो करेक्ट INTRINSIC VALUE है, मैं जनरली बेंजामिन ग्राहम का फॉर्मूला यूज़ करता हूँ। अगर आपने नहीं देखा है पुराना वीडियोस, आप जाके मेरा प्लेलिस्ट चेक करो INTRINSIC VALUE का, you will get a lot of videos and I have also explained how to use the formula. So the intrinsic value is coming somewhere around 4186, that is somewhere around 4200 approximately पकड़ के चलते हैं। So if I come to the stock price right now, so it's trading approximately at its intrinsic value price. तो जितना इसका FAIR VALUE है, जितना इसका INTRINSIC VALUE है, एग्जैक्टली उसी वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे खाली INTRINSIC VALUE देख के ही आपको डिसाइड नहीं करना है, क्योंकि स्टॉक के फंडामेंटल पैरामीटर्स भी होते हैं एंड जिस तरह से स्टॉक काउंटर ने मूवमेंट दिया है उस तरह से आपको ये भी देखना ज़रूरी होता है कि कितना वॉल्यूम भी जनरेट कर रही है काउंटर। उस हिसाब से अगर आप देखो तो यहाँ पे वॉल्यूम भी बहुत कम होता हुआ नज़र आ रहा है। May be the reason is यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है आरएसआई फैक्टर। कभी भी कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है ऑब्वियसली, क्योंकि आप इन शॉर्ट टर्म के लिए प्ले रहे हो, आप एग्जिट भी कर जाओगे। लेकिन if you are a long term investor, if you are planning to invest for a longer span of time, then RSI is something that you should always consider. ये आरएसआई देख के आपको पता चलता है कि जो स्टॉक है वो ओवरबॉट है या ओवरसोल्ड है। तो अभी अगर आप देखो तो it it is extremely oversold, 14.93 में ट्रेड कर रहा है। यहाँ किसी भी मोमेंट आपको अच्छा खासा एक बाउंस बैक या फिर शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकता है।
मैं आपको लिए चलता हूँ अपने Twitter अकाउंट पे। आप अगर मेरे Twitter अकाउंट पे आओगे, चैनल के नाम से सर्च करोगे KuberPedia नाम से, आपको मेरा Twitter हैंडल मिल जाएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में दे भी रखा है लिंक, आप चाहो तो ज्वाइन भी कर सकते हो, यहाँ फॉलो भी कर सकते हो। ये अगर आप मेरा ट्वीट्स फॉलो करोगे, ये मैंने 28 जून को जस्ट दो दिन पहले मैंने एक ट्वीट डाला था, वहाँ मैंने क्लियरली ये मेंशन किया था सेम चीज़, those with some space capital, कुछ मैंने ये स्पेस नहीं है, टाइप हो गया, ये स्पेयर लिखने वाला था मैं, those with have some spare capital can buy one और two AFFLE as it is in extremely oversold zone and can bounce back any moment. अगर आप देखो जिस दिन मैंने वीडियो अपलोड किया था उस दिन का जो प्राइस था उसके हिसाब से अगर आप देखो यहाँ पे बहुत मैसिव उसका था R S I twenty two point eight nine. मैंने बताया था कि आप यहाँ पे पोजीशन बाई करना स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि यहाँ किसी भी मोमेंट में आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो अगर आप देखो मैंने करीब करीब इस प्राइस पे कहीं पे मैंने सजेस्ट किया है आपको 4500 के आसपास, तो यहाँ से ऑलरेडी एक अपमूव आपको दिख रहा है, यहाँ ऑलरेडी मूवमेंट स्टार्ट हो गया है। एंड कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ वॉल्यूम बढ़ता हुआ भी आपको नज़र आ रहा होगा चार्ट पे। तो इट क्लियरली इंडिकेट्स कि ये ऑलरेडी ओवरसोल्ड हो गया है, अब इसमें बिकवाली के लिए कुछ बचा नहीं है। जो लोग पोजिशनल ट्रेडर्स है, वो इन्वेस्टर्स है, वो तो बने हुए हैं, लेकिन जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स थे उन्होंने अपना प्रॉफिट निकाल लिया है, दे हैव ऑलरेडी बुक्ड। अभी ये कंसोलिडेशन फेज है जहाँ से एक किसी भी मोमेंट में ये अपमूव दे सकता है। तो डेफिनेटली मैं इसको कहूँगा अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो अभी आपको पैनिक नहीं करना है, just hold on to it. And यहाँ इसने जो अपना हाई लगाया था जिस प्राइस पे ये ऑलरेडी गया था छः साढ़े छः हज़ार, ये तो जाएगा ही, एंड उसके बाद डेफिनेटली ये आपको 5 डिजिट फिगर में आता हुआ दिखेगा फॉर श्योर है इन कमिंग फ्यूचर। थोड़ा सा पेशेंस रखना है, जल्दबाजी में कोई काउंटर लॉस में सेल नहीं करना है क्योंकि ये बहुत ही अच्छा काउंटर है एंड बहुत बढ़िया आपको रिटर्न देके जाएगा। Thank you so much video में बने रहने के लिए। अगर कंटेंट पसंद आया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताए हैं। कोई भी क्वेरीज है, कोई भी सजेशंस है, कोई भी टॉपिक आप चाहते हो जिस पे मैं वीडियो बनाऊँ तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं कोशिश करूँगा जल्द से जल्द वीडियो बना के अपलोड करने की। तब तक thank you so much video में बने रहने के लिए, एंड मैं बहुत जल्द हाजिर होता हूँ एक नया और इम्पोर्टेंट कंटेंट लेके।